नमस्कार दोस्तों, Python के इस नेक्स्ट वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग Conditional Statement के बारे में बात करने वाले हैं, राइट। तो Conditional Statement को हम if else statement भी बोलते हैं। तो कहीं पे अगर लिखा हुआ है Conditional Statement और if else statement तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों चीज़ सेम है, राइट। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, Conditional Statement होता क्यों है, हम क्यों यूज़ करते हैं, वो सबसे पहले जान लेते हैं, राइट। तो बेसिकली कोई भी कंडीशन के ऊपर आधारित कोई काम को एस्टैब्लिश करना को हम लोग बोलते हैं Conditional Statement, राइट। अब मान लीजिए, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए बाहर बारिश हो रहा है, अगर बाहर बारिश हो रहा है तो जो बच्चे हैं क्या करेंगे, वो घर पे रहेंगे, घर पे पढ़ाई करेंगे, राइट। अगर बाहर धूप है, बाहर बारिश नहीं हो रहा है, तब बच्चे क्या करेंगे, तब बच्चे स्कूल जाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक सिंपल सा एक कंडीशन दे के आपको समझा दे रहा हूँ कि अगर कंडीशन ये है तो ये होगा और कंडीशन बी है तो ये होगा, राइट। तो अगर बाहर बारिश हो रहा है तो बच्चे क्या करेंगे, घर में बैठ के पढ़ेंगे, और अगर बाहर बारिश नहीं हो रहा है तो बच्चे क्या करेंगे, स्कूल में जाएंगे, राइट। तो ये है आपका बेसिकली Conditional Statement. अब Conditional Statement में हम तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को यूज़ करते हैं। अब मैंने ऑलरेडी आपको वेरिएबल्स एंड कीवर्ड्स के बारे में एक वीडियो बना के दे दिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन में लिंक आ रहा होगा, वहाँ, वहाँ से जाके आप चेक कर, चेक कर सकते हैं बेसिकली, राइट। तो, अ, मैंने कीवर्ड्स में डिस्कस किया था कि हमारे पास 35 कीवर्ड्स है, राइट। अब 35 कीवर्ड्स में मैंने आपको एक चार्ट भी दे दिया था। ये चार्ट जो आपके सामने दिखाई दे रहा है, ये है, ये चार्ट मैंने आपको दिखाया था। तो यहाँ पे हम लोग if, else and elif ये तीन कीवर्ड्स को यूज़ करेंगे Conditional Statement में, राइट। अब ये जो वीडियो है इसमें मैं आपके, आपको if and else का, अ, यूज़ केस दिखाऊंगा। नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें मैं आपको लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में समझाऊंगा, राइट। क्योंकि हमें elif जो कीवर्ड है उसको सीखने के लिए लॉजिकल ऑपरेटर्स को समझ, समझना ज़रूरी है, राइट। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ रहे होंगे, बट लॉजिकल ऑपरेटर्स को समझने के लिए हमें if else statement का ज़रूरत है, उसके हमें, हमें समझना पड़ेगा, राइट। अब मैं एक सिंपल सा एग्जाम्पल ले लेता हूँ जिसमें मैं एक वेरिएबल ले लूँगा मार्क्स के नाम से, और मार्क्स में मैं क्या करूँगा, एक इंट लिख के एक इनपुट स्टेटमेंट को मैं स्टोर कर दूंगा इसमें। तो एंटर योर मार्क्स, ओके। तो मैं यूज़र से एक मार्क्स लेने वाला हूं जो कि ये मार्क्स वेरिएबल में स्टोर होगा, और मैं क्या करूंगा, एक कंडीशन चेक करूंगा। अब कंडीशन चेक करने के लिए क्या कीवर्ड्स यूज़ करेंगे हम, एक है आपका if और एक है आपका else, राइट। बाद में हम लोग elif के बारे में भी देखेंगे, वो नेक्स्ट, अ, वो I think so next video में हम लोग लॉजिकल स्टेटमेंट, लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद वाला जो वीडियो आएगा उसमें हम लोग ये elif के स्टेटमेंट के बारे में देखेंगे, राइट। तो बेसिकली मैं क्या करूँगा, एक कंडीशन चेक करूँगा। तो उसके लिए मैं क्या लिखूंगा, if marks is greater than equal to 40 ऐसा अगर हुआ, अगर ये कंडीशन ट्रू है, मतलब if marks is greater than equal to 40 is true, then हम क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे, क्या प्रिंट करेंगे, पास, राइट। और अगर एल्स, एल्स ये अगर कंडीशन False है, मतलब ये जो कंडीशन है ये अगर False है, एल्स क्या करेंगे हम लोग, प्रिंट करेंगे, क्या प्रिंट करेंगे, फेल। ओके, तो ये बहुत सिंपल सा एक एग्जाम्पल मैंने आपको, सिंपल सा एक कोड लिखा है मैंने। अब यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हैं यहाँ पे एक इंडेंटेशन दिया हुआ है, राइट। अब ये वी-, मैं वी एस कोड यूज़ कर रहा हूँ, उसके लिए ये इंडेंटेशन ये ऑटोमेटिकली दे दे रहा है। अगर आप, अ, वी एस कोड नहीं यूज़ करते तो ये, अ, इंडेंटेशन आपको खुद से देना पड़ता है, right. But, a, V S code में ये इनबिल्ट फंक्शन है, तो ये क्या कर रहा है, ये बेसिकली इंडेंटेशन खुद से दे दे रहा है, राइट। अब इसमें हम लोग क्या चेक कर रहे हैं, if marks is greater than 40, ये है एक कंपैरिजन ऑपरेटर। कंपैरिजन ऑपरेटर क्या करता है, एक बूलियन वैल्यू रिटर्न करता है हमें, राइट। तो मार्क्स का अगर वैल्यू 40 या 40 से अधिक है, तो अगर ये कंडीशन ट्रू है तो मैं क्या बोल रहा हूँ, प्रोग्राम को प्रिंट करने पास। अगर ये कंडीशन False है, मतलब ये कंडीशन False है, एल्स फिर हम लोग और कोई कंडीशन नहीं चेक करेंगे, हम लोग सिर्फ डायरेक्टली एल्स लिख देंगे, राइट। एल्स लिख के क्या करेंगे हम लोग, प्रिंट फेल, राइट। तो if this is true print this, else print this. तो ये, अ, ये प्रोग्राम का मतलब ये है, राइट। तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रोग्राम है। अभी इसको रन करके देखते हैं हम, राइट। तो अभी ये बोलेगा एंटर योर मार्क्स, मैं 50 डाल देता हूँ, तो एंटर प्रेस करूँगा तो मुझे पास दिखाएगा naturally. 50 is greater than equal to 40, ये, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, ये ट्रू हो रहा है, तो इसके लिए इसने पास दिखा दिया। अब इसको मैं अगर फिर से रन करता हूँ और मैं अभी अगर देता हूँ 20, तो ये मुझे फेल दिखा देगा, राइट। तो क्यों? क्योंकि ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, ये 20 is not greater than equal to 40, तो ये मुझे फेल दिखा दे रहा है। अब एक बार और चेक कर लेते हैं, इसको 40 लगा के देखते हैं, तो 40 लगाने से मुझे पास मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये ग्रेटर देन इक्वल टू 40 दिया हुआ है, राइट। तो उसके लिए मुझे पास दिखा रहा है, राइट। तो ये था आपका if else statement का यूज केस। आशा करता हूँ आपको कुछ यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिला है इस वीडियो से। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks a lot for watching.